यूपी के हरदोई में सैलाप का सितम जारी है गर्रा नदी में आई बार से भीसर तबाही मचा दी है जिले के सो से अधिक गाउं पानी से घिर गए हैं हजारों के आबादी गाउं में फसी हुई है ऐसे में SDRB की टीम भी मौके पर पहुँच कर राहत बचाव में जुटी हुई है पानी का बहाव इतनी तेज है कि साहाबाद पाली स्टेट हाईवे पर 50 फिट सड़क पानी में बह गई है ऐसे में दोनों तरफ से आवागमन पूरिता बंद कर दिया गया है बही बाढ़ पिड़तों में परसासन को लेकर गुसा है लोगों का कहना है कि वह बहुत परेसान है परसासन से उनको कोई मदद नहीं मिल रही है बाढ़ किस्तिती बहुत दुगदाई है लोग तीन दिनों से अपने अपने मकानों में घरों में छटों पर बैठे है पाली और सहाबाद के बीच का मार्ग है जहां से हम लोगों का आवागमन होता है यह पुलिया थी यहां पे और यह धीमे धीमे करके रूड कटता जा रहा है कोई भी प्रशासन की वेवस्ता नहीं हो पा रही है और जो गाओं डूबे हुए है यहां पे लोग बहुत ज़्यादा फश चुके हैं ना कि उनके खाने की वेवस्ता है और ना यह उनको निकाला जा पा रहा है प्रशासन ने बाटर बोट दी हुई है यही एक मात्र आनी जाने का साधन है यह गर रहा है और फिलाल यह जहां पर आप खड़े हुए है यह परेली ग्राम है और बाट की श्तिदी आप पूछने के दो जरुवत ही नहीं है आप लोग खुदी देख रहे हैं और बागे प्रशासन का कोई अभी हमको तो लाप दिखाई नहीं दे रहा है कि यहां पर कोई दिखाई दे रहा हो और सड़क तो पूरा कटा हुआ है आप देख सकते हैं आबागवन पूरी तरीकी से बादीत है बहुत बुरी इस्तित है हम लोग बाहर नहीं जा सकते हैं और यहां कोई आबागवन का साधन नहीं रहा हमारे पुलिया उसालक बढ़माई गई वो गताई गत्षत हो गई है हर्दोई जिले में बाड से हलात बेकाबू हो गए है हर तरब बाड का पानी ही पानी नजर आ रहा है बाड गरस्त इलाकों में इस्तितिया है कि गाउं में कमर से उपर पानी भरा हुआ है ऐसे में बाड गरस्त गाउं में लोगों को खाने पीने के साथ ही रहने और जानवरों के लिए चारे का प्रबंद करना भी मुश्किल हो गया है करीब 10,000 से अधिकी आवादी अभी भी बाड गरस्त चेतर में फसी हुई है लोग घरों की च्छत पर रह रहे हैं तो वहीं लोग पानी में रहने और जानवर बांधरे को मजबूर है इस डियारप की टीम बाड परवावी छेतर में जाकर बाड में फस्ये लोगों को निकालने का प्रयास कर रही है साथ ही प्रसासनिक महकमा रासन सामगरी और भोजन के पैकेट बाड पीड़तों तक भिजवाने का दावा कर रहा है ग्रामीडों के लिए प्रसासन की यह मदद उट के मुँ में जीरा साबित हो रही है ग्रामीडों का कहना है कि कुछ अस्थानों पर ही प्रसासनिक अफसरों ने रहास सामगरी बटवाई है जबकि अभी तक उनके पास कोई भी रहास सामगरी नहीं पहुँची है ऐसे में लोगों का जीना मोहाल हो गया है साथ ही बाढ़ के पानी में तमाम जगों पर अन्ना पसू भी खसे हुए हैं जिनकी हालात दैनी है